अगली खबर में बात करते हैं जबलपुर की, जहां कुख्यात बदमाश गोल्डी सोनकर ने नया गांव पहाड़ी के पास स्थित सरकारी जमीन को बिल्डर बनकर भोले भाले लोगों को बेच डाली। आज इस जमीन पर कई लोगों ने जहां घर बनाकर रहना भी शुरू कर दिया है, तो वहीं कई लोगों के मकान निर्माणाधीन है। सूचना पर तहसीलदार और खोरखपुर थाना प्रभारी नया गांव पहाड़ी पर जब पहुंचे तो देखा कि शासकीय जमीन पर प्लॉटिंग हो रही है। शासकीय जमीन पर मकान बनाकर रहने वालों से जब पुलिस ने पूछताछ की तो बताया गया कि गोल्डी सोनकर ने अपने आप को बिल्डर बताया और फिर सरकारी जमीन पर प्लॉट काट कर एक लाख रुपए से डेढ़ लाख रुपए तक में बेचा है। गोल्डी सोनकर ने सरकारी जमीन को बेचने के बाद वहां रहने वाले लोगों के लिए बाकायदा पानी की व्यवस्था के लिए बोरिंग भी करवा दी। इतना ही नहीं, वहां पर स्थायी सड़क भी निकाल दी। खोरखपुर थाना प्रभारी एसपीएस बघेल को जब सूचना मिली कि शासकीय जमीन पर बदमाश गोल्डी सोनकर बिल्डर बनकर कब्जा कर लिया है और लोगों को कम कीमत में प्लॉट और मकान दे रहा है, तो इसके बाद तहसीलदार को लेकर पहुंचे। हालांकि गोल्डी सोनकर को भनक लग गई थी, वह मौके से फरार हो गया। बताया जा रहा है कि करीब दो से तीन एकड़ सरकारी जमीन पर गोल्डी सोनकर प्लॉटिंग कर चुका था और धीरे धीरे जमीन को बेचने का काम कर रहा है। खोरखपुर थाना प्रभारी ने बताया, सरकारी जमीन पर कब्जे की शिकायत पर जब मौके पर आकर देखा कि यहाँ मकान बनाए जा रहे हैं, कुछ काम निर्माणाधीन है जबकि कुछ बन चुके हैं और इसमें लोग रह रहे हैं। वहीं सरकारी जमीन पर पानी के लिए दो बोरिंग भी किए गए हैं जो कि अवैध है। खोरखपुर थाना प्रभारी एसपीएस बघेल ने बताया कि गोल्डी सोनकर के आपराधिक रिकॉर्ड है, जल्द ही इसे गिरफ्तार करके इसके खिलाफ जिला बदल की कार्रवाई की जाएगी।
गोल्डी सोनकर आपराधिक प्रवृत्ति का है, इसका आपराधिक रिकॉर्ड काफ़ी है। पूर्व में भी ये यहाँ पर अवैध कब्जा कर रहा था तो राजस्व विभाग के द्वारा इस पर कार्रवाई की गई थी और अभी भी शिकायत मिल रही है कि यहाँ ये असामाजिक गतिविधियाँ करता है और लोगों को प्लाट बेचता है, किसी से डेढ़ लाख रुपए, किसी से एक लाख रुपए लेके। तो।